हेलो दोस्तों, welcome to digital hotspot. दोस्तों आज के इस वीडियो में हम फटाफट से ये जानेंगे कि आपके Aadhar Card mein konsa number link है, आप इसे कैसे चेक कर सकते हैं। अगर लिंक नहीं है तो पर भी आप चेक कर सकते हैं। इसमें आप लोगों को जो है ना, आपके Aadhar card से मोबाइल नंबर लिंक होना ज़रूरी नहीं है इसे चेक करने के लिए। आपके Aadhar card से अगर कोई नंबर लिंक है तो पर भी आप चेक कर सकते हैं, अगर नहीं है तो पर भी आप इसे चेक कर सकते हैं, ओटीपी की नीड नहीं है। ठीक है, तो फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए दोस्तों, डिस्क्रिप्शन में मैंने आप लोगों को इस पेज का लिंक दे दिया है, इस वेबसाइट का लिंक दे दिया है। ठीक है, आप जैसे उस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने इसी प्रकार का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, तो इसी प्रकार का इंटरफेस देखने को मिलेगा। आप लोगों को नीचे आ जाना है। ठीक है, नीचे आएंगे आप लोग और नीचे आने के बाद आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिलता है एक ऑप्शन। ठीक है, मैं आप लोगों को यहाँ पे हाईलाइट कर देता हूँ। यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिल रहा होगा चेक आधार वैलिडिटी। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे चेक आधार वैलिडिटी, इसी पर आप लोगों को क्लिक कर देना है। यहाँ पे आप जैसे क्लिक करेंगे तो आप लोगों के सामने कुछ ये वाला पेज आ जाएगा। यहाँ पे सबसे पहले कहा जा रहा है कि अपना आधार नंबर इंटर कीजिए। ठीक है, तो यहाँ पे आप लोगों को अपना आधार नंबर इंटर कर देना है। इसके बाद यहाँ पे नीचे में जो आप लोगों को देखने को मिल रहा होगा कैप्चा कोड, इसे आप लोगों को यहाँ पे इंटर करना होगा। ठीक है, यहाँ पे आप लोगों को इंटर कर देना है, then आप लोगों को प्रोसीड के बटन पे क्लिक कर देना है। ठीक है, तो हम फटाफट से इस इंफॉर्मेशन को भर लेते हैं। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पे हमने जो है ना आधार नंबर को ब्लर कर दिया है, लेकिन ये जो कैप्चा कोड है आप लोगों को देखने को मिल रहा होगा, जिस प्रकार से यहाँ पे कैप्चा कोड दिया गया है कैपिटल में स्मॉल में, उसी प्रकार से आप लोगों को यहाँ पे भरना है। तो हमने यहाँ पे भर दिया है। अब सिंपली हम ये प्रोसीड का जो बटन है इस पर क्लिक करेंगे, तो हम यहाँ पे सिंपली क्लिक कर देते हैं। जैसे ही आप क्लिक करेंगे दोस्तों, आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिलेगा कि आपका जो यहाँ पे ये आधार नंबर है ये लिखा हुआ आएगा एग्जिस्टेड, मतलब कि एग्जिस्ट करता है ये। ठीक है, और आधार वेरिफिकेशन कंप्लीटेड है आपका। ठीक है, यहाँ पे देखने को मिलेगा। इसके अलावा आप लोगों को यहाँ पे आपका एज देखने को मिल जाएगा, आपका जेंडर, स्टेट, और सबसे नीचे में आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिल जाता है आपका मोबाइल नंबर, जो भी आपका मोबाइल नंबर आपके Aadhar card के साथ लिंक्ड है। ठीक है, इसमें देखिएगा दोस्तों, तो यहाँ पहले का जो सात अंक है उसे जो है स्टार स्टार यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिलेगा, मतलब कि यहाँ पे हाइड कर दिया गया है। और लास्ट का जो तीन अंक है, यहाँ पे आप देख पा रहे होगे लास्ट के जो तीन अंक है उसे जो है यहाँ पे शो किया गया है। तो इससे आप जान सकते हो कि आपका जो मोबाइल नंबर है, कौन सा मोबाइल नंबर है जो आपके Aadhar card के साथ लिंक्ड है। ठीक है, पुराना जो आपने कभी लिंक करवाया होगा वो नंबर है, या करंट में आप यूज़ कर रहे हैं वो मोबाइल नंबर आपका लिंक है, यहाँ से आप लोग चेक कर सकते हैं। ठीक है, इसके लिए आप लोगों का लास्ट का तीन अंक जो है जानना जरूरी है। ठीक है, तो यहाँ पे आप लोग जान गए होंगे। इसी प्रकार से आप लोग जो है इस वेबसाइट पे आके, इसका लिंक मैंने आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, इस पर आके आप इसी प्रकार से क्विकली अपना नंबर चेक कर सकते हैं जो भी आपके Aadhar card के साथ लिंक्ड है। सो I hope आप लोगों को ये वीडियो काफ़ी पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कीजिएगा। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में।